जिला विकास की दौर्ड में आगे बढ़ पाएगा लेकिन आज 20 साल बाद विकास की दौर्ड में अनुप पुर्जिला कहां खड़ा है तीन विधान सबाक्षित रहे इसमें यहां पर आती हैं जिसमें कोत्मा जहां पर इस वक्त हम हैं पूरे शैडोल का एक मातर ऐसी सीट जो की अनारखशित है और बागी सीटों के इस संद्र में बाद करें जो तीन सीटे यहां पर हैं उसमें से दो पर इसमत कांग्रेस का कबजा है एक पर भारती जन्ता पार्टी के निता काभिज हैं और जो एक बीजेपी के निता है वो इस वक्त मंतरी भी है उसके एक छोटी सी शपत हम लोगतंत्रे के लिए अपने हाथ आगे किजिए और शपत लीजिए मैं भारत के लोगतंत्र में सची निष्ठा और शद्धा रखूंगा और जिम्मेदार नागरिक होने के चलते अपने मताधिकार का प्रयोग जरूर करूँगा बहुत बहुत धन्यवाद अपना इस्थान करहिंड कीजिएगा और इस शपत को जरूर याद रखेगा सबसे बड़ी ताकत आपका वोट है सोच समझ कर वोट दीजिएगा दीतार की चलते kicking के सवाल जबसे सबसे पहले की बद्यादी समस्याओं को लेकर इसकी शुरूआइ'd करते हैं हमार साथ में तमाम अलग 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 वर्ग के लोग मोजूद हैं मैं धीरन कुमार जन ज्याकरती मंच को बिलांग करते हुए एक सामाजिक संस्ता के हैसियत से मैं आपसे बात करना चाह रहा हूं निश्य यहमारा नगर तकरीबन 115 से 120 साल पुराना है मगर विकास के नाम पे हमें सदेव जुन्जुना मिला है पूर्वे में महार यहां यह सीट सुरक्षित थी तब हमें ऐसा लगता था शैद कुछ विकास हो सकेगा पर उस टाइम भी विकास नहीं हो सका इसके बाद हमारे यहां जब हमारी यह सामाने सीट हुई इसके पस्चाद भी हमने विकास के नाम पे क्या देखा तीन सालों से तीन पंच भर्षियों से हमारे यह चुना हो रहे हैं और हमारे सामाने बिधाएक हमारे हां आ रहे हैं पर उन्होंने विकास के नाम पे हमें कुछ भी नहीं कि दिए हमारे था सबसे वड़ी हम वियोपारी संग्सीद भी लॉंग करते इसलिए मैं सिर्फ रोजगार की बात करूँगा रोजगार के लिए हमारे हाँ इसका इससमय परिशानिया है जिसका कोई कोई ठिकाननी दूर दूर तक हमें अंधेरा दिख रहा है जबकि कॉरी बंद हो चुकी, हमें हमारा पूरा बजार आप यदि यहां से महावी निकलेंगा एक तरफ पूरी दुकान बंद भी देखेंगे आपको में बजार मतलब पूरा मेन चोगा है एक तबाद पूरी दुकाने बंद पड़ी है दूसरी तरफ मार्केट बने हुए इसके बाद भी वहाँ सब खाली पड़ा हुआ मैं है चाहता हूँ इस मंच के माध्यम से कि यदी हमारे हां रोजगार की जो रोजगार मुलक समस्या है मैं यह जानना चाहता हूँ कि हमें इतने दिनों के बाद भी हमारी स्वास्तुजदाएं बिल्कुल नगर्ण है हमें बिल्डिंगें तो बहुत सारी मिली क्या बिल्डिंगों में मरीश ठीक हो सकते हैं कोई डाक्टर नहीं है कोई नर्से नहीं है कभी समय पे कुछ भी नहीं हो पता और रही बात नगर के उसमें तो हमें रोज पढ़ने को मिलता कि यहां जुआ हो रहा है, यहां सट्टा हो रहा है तो यहां का प्रशासन क्या कर रहा है, यहां की जन्प्रतिदी क्या कर रहा है उनके ना नाम दिखाये जाते है न वो सिर्फ हमें दिखाये जाता कि आहां हो रहा है हम यह जारना चाहते हैं कि भैwee यह कब तक चलेगा और हम लोग कब तक इस तरह ठके रहे जाएंगे हम भी अपनी स्वास्थ को लेकर बात किये रोजगार स्वास्थ दो महत्पुन मुद्टे निकल के सामने हैं यहां से कोई गर सवाल करना चाहे शुरुवात में जी बोलिए मैं आते सिक्षक संग जिलाद ध्यक्षनुपुर ने बोल रहा हूं हम आज 13 साल से इतना पीडित हैं इस सरकार से कि हमें सरकार दस माई के लिए रखती है और दो माई लिए हमों छोड़ देती है प्रसम समस्या यह हमारे पास है कि जब कांग्रेस की सरकार आया डेर माई के ल करते थे कि इसके उपराण जब सिंध्या जी हम उसे मिल एद बोले कि यदि यह सरकार रहेगी तो मैं आपको जुरुरती सिख्षक बनाऊंगा लेकि सरकार कांग्रेस की गिर गई तो बोले हम मैं मैं रोड में आपको नहीं रहने दूँगा शिंध्या जी का कहना था कि मैं विर्गर सरकार देखने वाला ना सीवां लिगे जम्हेरों से इसके जवाब लेलेते हैं कॉंग्रेожет के प्रतिनीधी भी भारती जांदा पार्टी के प्रतिनीधी भी है कि सरकार आपकी है क्या कहेंगे कई सारी वि shipping लागे की मिस जो समस्या यां है उसमें बहुत अब तक तो मैं भी सहमत हूँ अब विशह आया है कि सामाने सीट होने के बाद पिछले दस साल से यहां पर जो विधायक निर्वाचित हुए है उनको अपने दस साल की उबलगदी बतानी चाहिए उनको बताना चाहिए कि दस सालों में उन्होंने क्या किया है जो भी विशह आये है बाकि जो नीतिकत विशह है नीतिकत विशह में सरकारों ने बहुत काम किये है चाहे वो हेल्थ का चेतर हो चाहे इंफाइस्ट्रक्चर का चेतर हो सरकार ने कहीं कोई को ताही नहीं बरती है आप बोले तो मैं उसकी सूची प्रिस्तुत कर दूँगा हेल्थ को लेकर बहुत सारे शिकायतें यहाँ पर हैं कि बिल्डिंगे तो बन गए लेकिन स्वास्त ने बिस्वधाया नहीं मिल पाती विस्वष्टर का हास्पिटल निर्माड़ा धीन है तो मैंने कहा इन्फास्ट्रक्चर की छेतर में हमारे सरकार कोई कोता ही नी बढ़ती हमने बहतर इंफास्ट्रक्चर कड़ा किया है और अनुपूर का जिलास्पटाल आज अने जिलों के तुलना में मध्यप्रदेश का आ यहां पर मौजूद हैं मैं जाना चाहूंगा आपसे कि यहां पर इस्थानी विधायक भी आपके हैं इस कारिक्रम में भी हमने तीन-तीन विधायक को बुलाया था लेकिन एक भी यहां पर नहीं आया और उसमें जरूर इनी समझा इतना प्रतिश्चित कारिक्रम खेर वो अ अठारा साल से हैं भारती जनता पार्टी की सरकार है एक भी उद्यो खुला हो एक भी कोई कारखाना है हो बेरोजगारों के कहीं नोकरी की बेवस्ता हुई हो तो आप बता दीजिए मैं उतारा दूँगा इस चेत्र में 36 गड़ और मध्दप्रेस का बाड़ है कोठी वहां एक कंपनी पेलस्पन के लिए जमीन ले गई थी किसानों की वहां उन्हें पौनेदाम मालजा दिया गया आज दस साल से उपर हो गया उस जमीन के लिए हुए आज वहां का किसान भटक रहा है परेशान है वहां के छेत्र के लोगों ने किसानों उन्हें इसलिए जमीन दी कि हमारे चेत्र में रोजगार आएगा हमारा चेत्र जो है फिकास करेंगा कोई उध्यों का जायेगा तो निख्ट्रिय Rig iek कहतम हो ऑज हमारा चेत्र कहों बार भएâu हो कोलाण्चल चेत्र है आप देख लिए जितनी भी ख़दाने हैं लगभग वो बंद होने की कगार में सेंट्रल कवर्मेंट की जो नीतियां है वो पन रही है यहाँ पर आमाटान ख़दान है आप चले जाएए किसान इतना परेसान था कि अभी वहां संच चल रहा था मैं यह नहीं समझ पा रहा हूं कि भारती चंता पार्टी क अभी बीजेपी के प्रतिनीदी है वो कह रहे थे कि यहां पर बहुत कुछ किया है स्वास को लेकर आपकी क्या से लेकिए 18 साल में लूटने के बाद भारती जनता पार्टी के सरकार के नुमाहिंदे और भारती जनता पार्टी के नेता जवाब देने के बजाए बातों को अठारा वर्स तक इन लोगों ने भहे भूक और ब्रस्टाचार की सरकार चलाई है मैं कुछ कहना नहीं चाहता हूं आपको आपके माध्यम से जनता को बताना चाहता हूं कि इन लोगों की भहे भूक और ब्रस्टाचार और 50% की सरकार अब जाने वाली है कांग्रेश की सरक पूछिए। में पूरे देश में बहुत चर्चित किया जाता था डेड़ साल के अंदर उन्होंने एतना अच्छा मेनेजमेंट किया कि उनके ही इदल के 25 से 30 विधायक उनसे रुष्ठ होके भाजपा में सामिल हो गए और जहां तक भय भूक और भ्रष्टाचार की सरकार की बात कर रहे है आप थोड़ा सा छेतर में निकला करो कांग्रेस के मित्रो जाके वहाँ पर छेतर में देखो आज चारो तरप हमारे अहां महिलाओं की कैसी स्थिती है इस बात को आप कलपना नहीं कर सकते हो स्वासाहायता समू के माध्यम से और विभिन्य योजनाओं के माध्यम से हमने सम आप जी मैं कोत्मा का व्यापवारी हूं अभी किसी ने बोला कि यहां पर सौस्त की ब्वस्ता टीक नहीं है शिक्षा की व्यास्ता टीक नहीं है रोजगार नहीं है पिछले 10 साल से तो भाजपा अपोजीशन में है तो यह जन प्रतिनी दी करेंग ने डिसाइड कि यहां पर रोजगार आये, सिख्षा आये, कैसे यहां का छेत का डबलम्मेंट हो, नगरपाली का तो उनके लेबल से बाहर की चीज़ है, तो जन प्रतिनी दी ने क्या किया दस साल, ये वो बता हैं, ये एक महत्वपुन सवाल यहां पर जन प्रतिनी दी ने क्या कहा अजिमेदर, य लेकिन दुरुभाग के इस बात की है, कि यहां चाहे कॉंग्रेस की सरकार हो, चाहे भारती जनता पार्टी की सरकार हो, एक दूसरे के सर के उपर पड़ागा फोड़ने का ये काम करते हैं, कॉंग्रेस कहती हमारी सरकार नहीं हैं, भारती जनता पार्टी कहती हमारे विधा बार नहीं बनेगी यह मुगालते में हैं कि हमारी सरकार बन जाएगी हमारी सरकार बन जाएगी पिछले बार भी जनता ने बारती इंता पार्टी की नीतियों से त्रस्त होकर कांग्रेस को बहुमत तो नहीं दिलाए लेकिन कांग्रेस की सीटे ज्यादा आई और उसमें बहु इदर से कि सवाझ ले ले टेते हैं हाहां से बहु की बात करेंगे हमारे कोत्मा में चाहिए किसी भी की निगरपाल का आई हो चाहिए कंग्रेस की चाहिए बाच्पा की टाउन प्लानिंग आज तक नहीं बनी जैसा कोटमal ये िनली नाली बनाती है दो बिन बन भाव बस इतनी काम होता है टाउन प्लानिंग तो किसी ने कि ही नहीं जब तक टाउन प्लानिंग होके नहीं होगा तो कोटम मोढमे कल कि कई विकास चाहेफ कितना भी कर लिजिए एक भी नहीं दिखेगा फॉल emotional की बात यहां पर करने जी बोलें मैं लक्षमीकांत्रि उपार्थी लोगसभा उपाद्ध्य आमाधिव पार्टी का मैं भारती जनता पार्टी क्योंकि सरकार में उनसे सबसे पहले प्रस्न करना चाहूंगा कि क्या भारती जनता पार्टी का खुद का कुछ एजंडा है जब से भारती जनता पार्टी नहीं आ जाना है कि आमानी पार्टी मध्य प्रदेश में चुनाव लड़ने के लिए पूरी तयारी कर चुकी है तो केवल कॉपी पेश्ट का फर्मूला अपना रही है अगर सिक्षा के छेतर में देखा जाए तो पहले कभी सियम राइज स्कूल नहीं आए 18 साल से जादा हो गए भारती जनता पार्टी यहां प्रदेश में सासन कर रही है मगर कभी भी सियम राइज स्कूल या स्कूलों की जो उन्यान की बेवस्ता थी उस पर कोई चर्चा नहीं के गई स्वास्त बेवस्ता का मामला ले लिया जाए तो अभी इस पर उनकी आँख नहीं खुली है क्योंकि यहां जो नजडिक में विज्री नगर पाली का है वहां का स्वास्त गेंद्र आज भी प्राथ्रमिक स्वास्त गेंद्र है अब उसके बाद जहां एक बहुत ही क्या कहेंगे लाडली बहना योजना तो 18 साल लाडली बहना नहीं थी जबसे आमाद्यू पार्टी गुजरात और पंजाब में यहां अपने गारेंटी कार्ड में दिया कि आमाद्यू पार्टी एक हज़ार रूपे महिलाओं को देगी तब से इनके सपने में देगा हैं साथियों ने का मंतीम छोर पे हैं और हम फ्रेसा फेंपी बनके दिखाएंगे थोड़ी पिसंगतिया हैं जिन लोगों पुराइया निकाल है कि दस सालों में क्या हुआ स्वासकेंद की तो जो विपक्ष में हैं उने क्या आप ड्यूटी का निर्वहन किया जितने बातें वह मंद माद्यम से माइक विरोष करते जो कमिया है तो कम यह कम भी न ही और रह पाती है विपक्ष ने जी बोलिए देखिए सवाल जो पिछले 18 साल से सरकार में हैं वो सवाल कर रहे हैं जो जिम्मेदार है सारी चीज़ों के वो सवाल कर रहे हैं ये ये बिलकुल भी आप ये सोचिए कि 18 साल से मद्यप्रदेश में भारती जन्ता पार्टी की सवाल है मेरे मित्र भाजपा के बोल रहे थे हैं और इनके सिवराज सिंग्जोहान जी ताजे कंडिडेत हैं अभी अभी तोड़ के लेके आये हो आप 20 साल पुराना उनका वही जुमला लगातार चलते आ रहा है मध्य प्यू संहम् miry सुरक्षा की की बात हूं आप उस पर देख लिए अब सिख्षा सिक्षा का सिटरिड़ी आप स्वास्त का सी इस तर देख लिए आप कहीं भी महिलाओं को भी सामिल करतें कारिक्रभ में जी आप कुछ कच require करें क्योंकि महिलाओं की रहा हूं चारो था तो सिरासी मुख मंत्री जी कहां थे बस मेरे जी बोली अम्मा भी जानकी प्रज़ापति ये सवाल है मेरा कि पियाम आवास योजनाओं को ले करके ग्रामीट शेतर में उन्हों ने डेड़ लाक रूप है और सहरी छेतर में ठाई लाक रूप है तो क्या गाउं के लोगों का जो सामान है सीमेंट हैराढ ये सब क्या उनके दामों से सस्ती दिया जा रहे हैं तो फिर ऐसा भेदभाव क्यों ठीक है भेद हाँ दूसरा चीज है मेरा सिक्षा आज भी हम कई सालों से लेकर करके अगर हमारा ऑनलाइन सेंटर होता है तो हम अपने संभाग से बाहर एक्जाम देने चाते हैं सिक्षा के छेतर में बिल्कुल ही जीरो है में विकास हुआ है वाकई विकास हुआ है भाजपा के विधायकों का विकास हुआ है विकास हुआ है बेरोजगारी का विकास हुआ है विकास हुआ है वाकई विकास हुआ है महिलाओं में अत्याचार का विकास हुआ है मैं मानने आपको बताना चाहता हूँ कि हमें ऐसा व आप हमारे गाउं में चलके देखिए यह मैं आपको रोड दिखा रहा हूं पीड़ेब्लूडी का बना हुआ रोड है एक करोड 29 लाग का मेरे गाउं का रोड देखे क्या इस सिती है माननी विधायक शुनी सराब देखे सुक्रत कराया है और बीच गाउं में जैसा लगता न लिए क्या है बरुजगार लिए क्या यह वाग लिए बताईए एक अभी पाई ने गिर रहा है रोपा नहीं लग रहा है कि सानों का बीच साल भारपक सरकार है कहां सिचाई वर्थ ठकी है बताईए हर बहुत फानि पानी है किसी घर पानी पहुँटता कोई बताईए को तो कि हमारे भाई साहब बताए कोलांचल छेतर है किसानों का पूरा जमीन वहां ले लिया गया है लेने के बाद उनको जो नौकरी प्रोवाइट करवाया गया था उसमें से भी उनको दस साल नौकरी करने के बाद लोगों को हटा दिया गया है उनकी जमीने पूरे खोद ली गई जमीन भी गया नौकरी भी गया बच्चों के लिए आपके साधी के लिए और अन्य जरूरतों के लिए लोगों ने बैंकों से लोन रेर रखा है आज उनका तीन साल से पेमेंट बंद है अब वो कहां से उसको भरपाई करें दूसरी बात जहां तक हमारे नेताओं की बात है हम सब लोगों ने पूरे छेतर मिल करके कोतमा बीधान सबह में कोतमा में लोकल दो वार भी धायक बनाए एक माननी मनोजग ग्रुवाल के रूप में, माननी सुनील सराब जी के रूप में, एक बार हम लोगों ने बिजुरी छेत्र को भी ये औसर दिया माननी दिलीब जैस्वाल के रूप में, तब मैं समस्त लोगों से पूरे कुतमा विधान सबके सहरी और ग्रामिर छेत्र के लो आई भार्दियन्ता पार्टी के 15 साल के शाशन 18 साल के शाशन को लेकर भी नहीं बिल्कुल सही है लोगों का मंची इसलिए लगा हुआ है कि वो अपनी बात यहां पर रख सके सिकायते रख सके अभी मेरे कांग्रेस के मित्र या समाज से भी जो भी है वो कह रहे थे कि नल जल योजना के माध्यम से जहां कभी कलपना नहीं की जा सकती थी वहां भी आज पानी पहुंच रहा है और इसका अगर सत्यता की जाच करना तो यह जरूर है एक दिन में 24 घंटे में सारे लोगों को कनेक्शन नहीं दिया जा सकता है लेकिन जो आगे चल रहा है निरंतर प्रग मैं आपको कोई बताना चाहरा हूँ कि अभी कुद्र पहले बात आई कि महिलाओं के सम्मान में तो यह पूछ ले कि इनके तो मुखिया ही सम्मान नहीं कर रहे हैं महिलाओं को ट्रेन में देखते ही छेड़ने का काम करते हैं तो महिलाओं की सम्मान की बात कर रहे हैं ठीक ह और उसके बाद इनके विधायक से पूछ जीजे कि 5 साल में उने क्या किया दो काम बता जिरहों मैं बस इस्टेंट में भष्टा चार दो लाग के बस इस्टेंट का 5 लाग भी निकालना पहला काम और दूसरा काम किया है कि देख लिए कि इसके पास जादे पैसा नगर का सेट है तो उसके उपर कोश्चन लगा दो तो वहां के सेटिंग कर ले 10-25 दे जाए कोश्चन लगाने का काम कर रहे हैं और सिर्फ एक काम कर रहा है अगर वो कोतमा में थे अगर उन्हेंने पान साल भी कास किया तो अभी वो यहां पे होते हैं बिल्कुल सहीर मैं आ रहा हूँ जवाब लेने के लिए आ रहा हूँ जवाब लेनी के रहा हूँ जी आप कुछ के ना चाहरे थे को लिए मेरे नाम सुरेंद्र केवट ग्रामीर 6 से हूँ वर्तमान जनपस दस जितने भी लोगों ने कहा यहां पर जो डर्चो पार्टी प्रांगण में जो मौझूद है भारती जनता पार्टी की सरकार 17-18 सालों से है क्या इसके पहले कभी इस सीमिंड जैसे सड़क में क्या चले आज ग्रामीर 6 में आप देखें ग्रामीर 6 के कोने कोने पर ऐसी सड़के बनाई गई है अभी वो दिखा रहे थे फोटो पीछे पानी भरावा था पूरा सड़कों पर हां मैं जवाब देता हूं पानी भरा होगा तो गढड़े होंगे और जहें नगरपालिका हो या ग्रा सारे के सारे समापत हो गए मैं ग्रामीर 6 में रोग 10-12 गाव में भरमण करता हूं चाहे बिजली की बेवस्ता हो चाहे जो भी बेवस्ता हो भारती जंता पाटिक सरकार ने जो बेवस्ता बनाया है किसी दुन्ये किसी लोकतंतर में किसी जमाने में एक काम नहोगा आप गरीब को आवास योजना मिला था कि उस जमाने में 20,000-25,000 का मिलता जिससे 56 नहीं मिलते थे आज एक गरीब को डेड़ डिल्लाक का आवास आवास मिल रहा है इनका यह कह रहा है चीक है यहां से एक सवाल है फिर मैं आपके पास आरहों कांग्रेस पार्टी की विधायक को पर रहे थे की विलस्पम की नौकरी नहीं लगता ही कि उसका मूल कारण है कांग्रेस के दुआरा किया गया जा आगए अगर वो गोटाला नहीं किया गया होता तो विलस्पञ को सही समय में में मिल जाती और हमारे चेट में रोजगार उपलब दो जाता है दस वर्स पहले कांग्रेस की सरकार ने 20 लाख करोड का गोटा लगिया है कितना बड़ा गढ़्ड़ा पूरे भारत वर्ष में किया इन्होंने उसको पहले हमारी सरकारों ने पाटने का काम किया उसके पाटने के पश्चार जो विकास दिख रहा है वो दिख रहा है तो इस वीशे में भी कुछ ठीक है कोईले घोटेले का यहां पर इनुने जिक्री किया जिसकी वज़े से विकास पीचे छूड के बहराल कॉंग्रेस के विधायक के ओपर कई सारे सवाल खड़े हैं जवाब देना हैं यह पूरे छेट्र में काम करते हैं जाके विधायक की ऐसे से सारे लोग हमारे ऐसी परफण परना नहीं है कि बिल्कुल एक केंद्रित करते एक जहां तरह सारे लोग विधायक की ऐसे बैठे हुए हैं और उनके सारे सवालों का हम जवाब देने के लिए तयार बैड़ी प्रद्रेस में हो रहा है जाना सड़के नहीं बन रही है ठीक है अरोप आरोप के बदले में फिर आरोप ठीक है संग्षे पर रखेगा प्रीज मुझे बाखे लोग बचाने मैं अपने जो भारती जन्ता पार्टी के यहां पर मित्र बैठे हैं उनसे पूछना चाहूंगा कि हमारा जो अनुकपुर जिला है खासकर कोतमा विधान साबा है वो 36 गड़ का बार्डर है हमारे यहां जो अभी अंबिकापुर से निजामुत दीन ट्रेन चल रही है उसकी तेख लिजे उसमें दोटो डिब्बे स्लिपर के नहीं लग पाया भी लगे है जनरल बोगी नहीं है अभी जो साइड़ोल से नागपुर ट्रेन की भुश्णा हुई वह अनुकपुर उसके में कहीं पता है नहीं है अनुकपुर का तो इस तरह की ओजनाव में क्या कहेंगे ठीक है ठीक एक सवाद महिला सुरच्छा की बात करते हैं भाजपा के लोग सरमाना चाहिए प्रदेश है चाहिए हम अनुकपुर जिले की बात कर रहे हैं अनुकपुर जिले की बात आ रहा हूं यहां से सवाल हैं जी जी बोली और यह आपके तरह से बना है मैं आप से सवाल पूझना चाह रहा हूं इसमें बहुजन समाज पार्टी राश्टी पार्टी है तीसरे नमर की पार्टी है आपने इसमें पैंसे एक आप्शन दिया है अना उसमें पना नाम लिखिए हैं सवाल मत खड़ी कि अपनी बात रख यहीं है आज हम देश के अंदर तमां तरह पुरे दुनिया के चाह कह रहे हैं कि हम धारत को राष्ट बनाना चाहते हैं गुरु कौन बंता में बहुरु बंता पढ़ा लिखा औमी जो पढ़ा लिखा दिए होता है और गाउं के जो प्राइमरी स्कूल की हालात है जहां से बच्चों का निव पैदा होती है अज सरकारे चाहे बीजेपी की हो चाहे कांगरेस की है क्या कर रहे हैं कि आठमी तक लड़कों को फेल नहीं करना है जो लड़का आठमी तक फेल नहीं ह होगा उसकी निव खराब हो जाएगी वो पढ़ लिग नहीं सकता है और जो पढ़ेगा नहीं तो आगे नहीं बढ़ेगा तो आपके श्कूल के नाम पर कुछ भी नहीं हो रहा है मैं आपसे पुरा आपके माध्यम से कहना चाह रहा हूं कि इस प्रदेश की सरकार को हमारा स कंदेश पहुंचाहिए कि इस देश के अंदर जो निचलेस तरह का एजुकेशन है जो नीव है उसको मजबूत करने का काम करें ठीक है एजुकेशन ये बहुत अच्छा आपने मश्यों उठाया जी बोलिए ये कांग्रेस के लोग जो है महिला अत्याचार की बात बार बार कर रहे हैं कंसकम इनसे ये तो पूचिए कि मुकदमा किस पर कायम है महिला अत्याचार क्या है महिला कूपर अत्याचार कौन कर रहा है इनसे पूचा जाए अठारा साल से परदेश में भाच्पा की सरकार है इसके पहले माननी बंटादार जी की सरकार थी उस समय पूरा पर पर बात करने की कोशिश करते हैं जी बोलिए बोलिए सर मैं तो सरुपतम जन करवा को अभिनंदन करता हूं मेरे कांग्रेस के बहुत बरिष्ट आधरनी मित्र साथी बैटे हैं मैं आपके मादेम से उनसे जानना चाहता हूं जब मद्य परदेश के मुख मंत्री मानिये दिग आता नहीं था बिजली के बेवस्था नहीं था सिचाई के बेवस्था नहीं था और भारतिय जनता पार्टी का मंत्र है सबका साथ सबका विकास और कांग्रेस का मंत्र है सबका साथ विधायक जी का विकास ठीक है ठीक है ठीक है सवाल लिए बोली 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 जब बरतमान मुद्दे पर इनसे कोई भी प्रशन पूछा जाता है तो ये इतिहास में अपने आपको छुपाने की कोशिस करते हैं आज की डेट में चरम पर महगाई है मद्यप्रदेश का हर ब्यक्ती एक इंडिविडूल ब्यक्ती 41,000 रुपए कर्ज में है मैं बार बार आपसे निवेधन कर रहा हूं मैं मद्यप्रदेश की सिलसिले वाति में अनुपुर जिले की बात करना चाह रहा हूं अनुपुर की समस्याओं को उठाइए उस पर बात कीजे ताकि कुछ सार्थक निचे लिए यहां 25 वरसों से बी जेपी सरकार थी उसके बाद जन समरतन लेकर सब 212 किरीए कलाप होने के बाद सीरा सवाल कर रहे हैं कांग्रेस की सरकार आई जिन्होंने खरीद फरोक्त करके बीजेपी सरकार फीर से सरकार बना ली उसके बाद ये बोल रही है कि बरस्टाचार हुआ बरस्टाचार पंद्रा सालों में हुआ है पंद्रा साल के बाद तीन साल एस्ट्रा में महंगाई बढ़ी है महंगाई पिट्रोल, सब्जी, स्कूल, सिच्छा, किताब हर चीज में महंगाई है कहीं भी महंगाई कम नहीं हुआ है तो इसका भी जवाब दे पिट्रोल महंगाई है इसका भी जवाब दे अब तीन साल के बाद अब चुनाव आया है तो महिलाओ के याद आया है कि एक हाजार रुपर महिला लाड़ी है अब अब आदमी पार्टी के मित्र को बताना चाहूंगा कि दो सियम राजी स्कूल हमारे मानिय विधायक जी के उसमें प्रयास से आए और जब-जब विधायक जी कोई नेक कारी करते हैं तो यहां भाजपा के मित्रों द्वारा उनके उपर अलीगल इलजाम लगाए जाते हैं अभी कोरोन नकाल में विधायक जी ने टेनकर मगवा के सनेटाइज का काम किया उसको भाजबा के मित्रों ने जब तो करवा दिया ठीक है यहां से बोली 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 जल्दी जल्दी सीधी पे साफ कांड हुआ उसके जिम्मेदार यह भारती जनता पार्टी की सरकार है अभी नव दारिकों सियम यहां अनुकपुर में आये थे और दो दो सो रुकवाएं में पूरू सोर महिला को गाड़ी भर भर कले जा रही थी है ना ठीक है और उसके बाद जब यह एलिगेसन लगाती है कि मानिय विदायक जी ने क्या किया ठीक है ठीक है सीधे सवाल देखिए यहां पे सारा मेरी प्लीज भाशन की जरूत नहीं है जनता सिर्फ मुद्दे सुनना चाहती है सवाल सुनना चाहती है सारी जानकारियां आई बीसी 24 पर लगातार हम डिबेट करते हैं कहीं कोई दिक्कत निए चली बोलिए यह दोनों दलों के नेता यहां पर बैठे हुए है यह दोनों आपस में वहस कर रहें क्या दोनों यह बात बताएंगे कि दोनों ने मैं अतिती सिक्षक हूँ अतिती सिक्षक जिलानूपूर से विलांग करता हूँ हमने भाजपा की भी सरकार देखी है हमने कांग्रेस की भी सरकार देखी है और क्या करेंगे ये मुझे दोनों से पूछना है दोनों से आप जवाब ये सवाल रिपीट वाले पहले पूछा था है आशे आपका हो चुका है तुकि दूसरों को मौका देना है बोली कौन वड़ा था सवाल नहीं उपन जनताज सवाल था कौन था बोली है मैं एक युवा हूँ और ये देश भी युवाओं का है तो एक युवाओं की बाते रखने भी बहुत मातपूर हैं मैं ये कहना चाहता हूँ कि चुनाओं का समय होता है और मैं किसी व्यक्तिकत विधायक का नाम नहीं लेता लेकिन हर वार आते हैं खड़े हो जाएंगे चौ और चाहता रीजे कि अगर पूरे जिले में कहा जाता है सामान निसीट है फलाने नेता है यह बहुत सवाल कुछे सीड़ सवाल पूछे यह है कि रोजगार के उसिरका आएंगे रोजगार के अधर कव आएंगे ये बड़ी बात रोजगार को लिकर सवाल है आ रहा हूँ से पूछना चाहता हूं 18 साल पहले जब इनकी सरकार थी आस पास के पुरे एक ग्रामीड चेत्रों में आवा गवन कितना मुश्किल होता था इन कुछ यह एक भी गाओं में सडके नहीं थी एक एक गाओं को मुख्य सडकों से जोड़ा एक गाओं में डामर की सडक बनाई यह हमारी उपलब्दी है नलजल योजना के माध्यम से एक घर में टोटी वाला करेक्शन देकर पानी का पाइप लाइन पहुचाया है यह हमारी सवास बनाए है वह हमारी उपलब्दी है यह जो कोठी की बात कर रहे थे ना यह कोठी से जब पहले कोत्मा आते थे तो इनको विजुरी बहराबान घूम के आना पड़ता था के वही नजी के उपर हमने दो दो बड़े पुल बनाए ताकि वह 15 मेर के अंदर कोत्मा मेरा मुख कहने का विशह सिर्फ यह था कि 10 साल से कॉंग्रेस के विधायक है आप लेकारकर्म को स्टार्ट करते हैं यह बोला कि यहां के प्रमुक मुद्दे क्या हो सकते हैं यदि कॉंग्रेस के विधायक 10 वर्सों से हैं तो 10 वर्सों में अपनी क्या कतिविदियां किये ह कि लिए जैज करवाने के लिए यह विदायक के लिए जीला बार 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 विदायक। यहां से कोई जवाब दीजेगा मैं कुलांचल छेतर से हूँ मैं कोतमा सहर का नहीं हूँ सबसे पहले तो अपनी पीडा बता दूँ कि जो कोतमा सहर हमारा हिर्देश हल है यह बेसिकली सम्वेदन हीन है इसके पास कोई सम्मेदना नहीं है और किसी के लिए दूसरी बात नलजल योजना रास्टी राजमार यह कोई कोतमा भर में नहीं बना यह पूरे भारत वर्ष में बना अगर भाजपा के लोग इसको अपनी उपलब्दी बताते हैं तो मैं कहता हूँ कि जिश्चित रूप से दुरभाकापूर थ नगर परिशत तीन बनी , तीनों में 230 आदमी की फर्जी भरती हो गई बाचपा के नेता इदर बैठी हुए है इसके आदा इधर बैठी हुए एक नेता खडा हो के बोल दे कि हमने उस भ्रस्टाचार का भी रोत किया कि सारे भ्रस्टाचार और सुनिए आप IBC 24 में है आप निकालेंगे सुची तो आप पाएंगे कि भाजपा के बड़े बड़े नेताओं के पुत्र और पुत्री उस नगर परिशत फरजी भरती में सामिल है कांग्रेस के भी बड़े बड़े नेताओं के रिजदार सामिल है प्रस रूठता ये कि कोत्मा सहर आगे कैसे बढ़ेगा इस तरह के भ्रस्टाचारी लोग सब जगे सब पिछली बार में था यहां पर तेक नारा लगा था कांग्रेस भाच्पा भाई भाई ये इस कोत्मा सहर में नारा लगा था आप किसी प्रस्टाचार के मुद्दे पर आप नेताओं को बोलते नहीं पाएंगे ना भाच्पा के ना कांग्रेस के कुई सब मिल कांग्रेस के साथ भर्ती की बात कर रहे है और भर्ती के मुद्दे कOC निहों बना के नगरपाली का चुनाओ लड़ा तो अगर वो भरती इतने गलत थी जो भी था तो क्यों आपके पारसाथ वहाँ पे जीत के नहीं आए बर्गवाँ में 15 पारसाथ में से खाली एक आग्रिस के जीत कि आया जबके इनका मुद्दा ये था दुमर के छार में इनके एक प ठीक है चलिए पीछे पीछे यहां से हाँ बोली सवाल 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 ले लेते हैं यहां सहर में काफी जनप्रतिनी दिया है लेकिन जनप्रतिनी लोगों ने जितने जनप्रतिनी हैं आपे किसी ने भी यह नहीं सोचा कि हमारे देल से सहर से रेल गाड़ी जा रहे हैं तो जन्पेदी जो जन्पेदी हमारे यहां के हैं वो ऐसा ही काम करते हैं जिनमें उनको फाइदा हो जिसे उनको फाइदा नहीं होगा वो काम नहीं करना चाहते हैं यह ट्रेन की सुविधाओं को लेकर मैं तो पुछा आ रहा हूं पीचे में रिपीटिशन ना ओं मैं ज्यादा कोशिश है मेरी कि ज्यादा ज्यादा लोगों को यहां पर कम से का मौका मिल सके जी नुली चेत्र का नागरीक होने के नाते मैं यहाँ पर सभी वरिष्ट जनों से एक क्वेस्चन करना चाहता हूँ कि चेत्र में और द्योगी चेत्र होने के कारण यहाँ पर रोजगार की क्या वेवस्था जन प्रतिनीधिव द्वारा की गई और अभी वर्तवान में पहुचर्चित कंपणी हमारी माइनी की जेमेस कंपणी है जो ठोड़ा गोहंडरा में खुल रही है कोल माइंड्स की है उस पर युवाओं के रोजगार के लिए और चेत्री और जमीन के अधिकरहन संबंधी जिन किसानों की चमीने फज रही है उनके मुआबजे के क्या प्राउधान के लिए उनकी हक की लड़ाई के लिए क्या आपके जनप्रतीदियों के माध्यम से क्या किया गया सवाल रोजगार को लेकर बार बार सवाल रोजगार को लेकर खड़ा हो रहा है बोलिए एज भारत में इसे homicide है जहां चाथ से पानी टिपग रहा है लेकिन किसी को कोई परवार ने इस चेत्र में इतने सारे जन्व परतिनीधी हुए लेकिन ग्राम तो आते हैं ग्राम में देखते हैं लेकिन उसके बावजूद भी वहां किसिजी परवार नहीं अच्छा वो अभी भारती जन्ता पार्टी के एक नेता हैं वो कह रहे थे कि अमें तो घर-घर में नल पहुंचा दिया बहुत सारा विकास हुआ है यहां पर मैं तीन सवाल करना चाहता हूँ भारती जन्ता पार्टी और कॉंग्रेस दोनों से यह इस्थानी मुद्धा है जो बिजुरी में प्राथमिक स्वास्त केंद्र है इसका उन्यन कब होगा क्या यह केबल राजनीतिक टूल बनके रह जाएगा क्या 2024 में फिर यह मुद्धा बने देगा किस्था ब़हारती जन्ता पार्टी और जो कंग्रेस Party is परष्ट आपिंस वार्त की ड को er इस ब Advaki सबढ़ेश और गस्टचर नीति से परकषान हो चुकी है आम आदमी पाल्टी सवुच्विचार्ण्धारा की पाल्टी के साथ जन्तों बार जाना चाहती है बदला नहीं मिल रहा है बराबर सभी को मिल रहा है रोजगार में बराबर पद मिल रहा है क्या पद मंदल अध्यच इसके लावा कुछ नहीं मिल रहा है ठीक है कहीं सह मंत्री कहीं विवेक मंत्री दुनिया भर का मंत्री दे रहा है लेकिन जमीनी इस्तर पे रोजगार का कोई समाध कि अगर आपकी आप सभी को लाडली बहना योजना होता है मामा बतीजा सब कर रिष्टेदारी निभाते हैं तो क्रपया करके पांच साल की रिष्टेदारी निभाइए लाच के तीन महीने की रिष्टेदारी मत निभाइए यह जुम्रें मैं सिर्फ एक बात जरूर पूर्ण चाहूंगा एक जिम्मेदार नागरिक होने के हैसियत से पूरा बजार पूरा बजार हमारे मद्द प्रदेश शासन नजूल विभाग में है कोई भी किसी के पास पट्टा नहीं है किसी के पास भी अपने मालकान हक नहीं है क्या इस संदर जन और भाजबा कांग्रेश के नेतागरों से करना चाहता हूं कि अभी कुछ विवक्त पहले एक हमारे छोटे भाई आसी जी का स्वरवास हो गया था मात इसी जी की सुविधार ना होने से कोतमा सी अपने विदान साब है कि लाख हो वोटर जेड़ लाख वोटर है तक्री स्वास्त को लेकर क्या किया आप लोगों के विधायक भी यहां पर रहे प्लीज 15-18 साल को मत गिनाएगा आप लोगों ने क्या किया बताई देखें मैं बहुत सारे मुद्दे आए उन सभी मुद्दों पर बात करना चाहता हूँ पंद्रा साल किसकी सरकार थी, दस साल किसके विधायक थे, मेरे भाजपा के मित्रों ने आरोप लगाया, मेरे कांग्रेस के मित्रों ने उनका जवाब दिया, लेकिन मेन मुद्दे पर कोई नहीं आया पीछे से आवाज उठके आई स्वास्थ के संबन्ध में बहुत सही आवाज है। आपने भी पूछा है उसका भी जवाब दूँगा। विकास तो स्वचलित ब्यवस्था है एक गरीब का बच्चा भी जन्म लेता है तो वो भी जवान होता है और एक प्रधानमंत्री का बच्चा भी जन्म लेता है वो भी जवान होता है उसके लिए अलग से कोई घूंटी डालने क्या हो सकता नहीं कि वो कैसे जवान होगा जो भी छेत्र में विकास हुए हैं चाहे 15 वर्ष के सासन में हुए हूँ चाहे 15 महीने के सासन में हुए हूँ वो स्वचलित ब्यवस्ता है वो होगी ही होगी और वही हुआ है उसके अलावा कुछ नहीं हुआ मैं अपने दोनों तीनों चारों दल समाज सेवा जो भी यहां मौझूद साथी तोड़ा संखेप में बोलूँगा लेकिन चूकि बोलना आवश्यक है इसलिए बोल रहा हूं इन सभी से हाथ जोड़कर निवेदन करूंगा 15 किलो मीटर दूर 36 गड़ है जा करके वहां का विक मुझको यह कहने में कोई भी संकोच नहीं है कि कोतमा विधान सभा में भारती जनता पार्टी की सरकार में भारती जनता पार्टी के नेताओं ने और दस वर्स से कांग्रेस के निर्वाचित विधायकों ने किसी ने कोई काम नहीं किया है इस बात को मैं सहर सरकार करता है यह बहुत आखे खोलने वाली बात दिनों ने कही है कि काम किसी ने नहीं किया है सिर्फ बातें बड़ी-बड़ी हुई है यह जो कह रहे हैं कि स्वास्त के छेत्र में हमारे विधायक जी ने कुछ काम नहीं किया सबसे पहली बात तो यह है कि जो कांग्रेस और स्वास्थ विशापर जो वी बील्डिंग की बात कर रहे थे भाज़पा के लोग वो सभी कांग्रेस शासन की देन है बील्डिंग उसके बाद लगा कपके कपके शाशन यूप यूप केंद्र केंद्र 1 मुन आ रहा हूं आ रहा हूं कांटर लेने आ रहा हूं चला नहीं कि दूसरी ल् rif में ऐसा कोई विधायक नहीं हुआ आचारे भाच भाजपार्स a कि इतने विधयक जमने को चर्विवीड रॉकार रकी करने को हिस ने यहां पर बड़ी तो बना लेकिन स्वास्थी ब्यवस्था जो अध्रुस नहीं की एक भी डाक्टा नहीं दिया आज चल्मरा रही है वो सिर्फ भाजबा सरकार और भाजबा के नुमाईंद चीक है बिल्दी के आर बोली अभी अभी हमारे भार्दी जंदा पार्डी के मित्रों को उनको उनको अधिकार नहीं है भाजबा की नगरफालिका रही है 26 लाघ रुपाय का रोड़ चोरी हो गया उसमें किसी नहीं बोला हमारा हमारा अध्यक्ष बैच्छा हुआ है 26 लाग रुबाए का रोड चोरी हो गया किसी नहीं बोला अभी जो माडल सड़क बन रहा है 10 लोड रुपए का उसमें किसे ब्रश्चाचार हुए उसमें कोई बोलने को तैयार नहीं है मौडल सड़क में बेश्चाचार में हाँ बोली जी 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 मैं ये बोलना चाहरा हुए कि कांग्रेस और भाजपा दोनों आपस में एक दूसरे को बता रहे हैं कि वास्तविक्ता क्या है वास्तविक्ता यही है कि ये बिलकुल भी काम के लायक दोनों पार्टी नहीं है अब कांग्रेस के मित्रों से पूछना कि जब 2018 में चुनाओ चल रहा था उसके पहले कांग्रेस के विधायक जो अभी निर्वाचित हुए है उन्होंने गांधी चोक में किस बात की सपत ली थी बकायदे नोट्री में उन्होंने सपत ली थी कि चाहे मेरे पार्टी की सरकार हो लेकिन मैं हास्पिटल की व्यवस्ता दुरूस्त करूंगा बच्चों को सिक्षा के लिए कोचिंग संस्थान विधायक मत से चलाओंगा और तरह तरह की सुविधाओं के उस सपत पत्र को उन्होंने गांधी चोक में जो हमारे इस नगर का सबसे पवित्र स्थल माना जाता था उसको उस जगह पर सपत पत्र लेके उस चपत पत्र का को बिल्कुल परिपाला नहीं किया उन्होंने किया है समय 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 खत मौरा मेरा थोड़ा संक्षेप में बोले प्लीज जी बोले देखे एक मिनट आपको देंगे आपको दिए आज जो है आज देश प्रदेश में जो विकास का एक पहमारा तेह हुआ है प्रदेश को गढ़ने का काम जो हुआ है विकास के जिशा में हम सब लोगों ने देखा है ठीक है यहां से भी हार चलिए फाइनल सवाल ले रहूं दोनों पार्टिया अपनी अपनी बातों में अपनी आपर पार्टिया लेकर यहां पर बहुत सारे सवाल हैं जन्यता यहाँ पर परिशान है सिर्फ आरों प्रत्यारों यहाँ पर लगता रहेगा फिलाल इस कारिकम में इतना ही आप सभी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया नमस्कार कारिकम लगता जाने रहेगा नमस्कार